नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम कक्षा 2 हिंदी पाठ 10 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है कौन। तो सबसे पहले मुझे बताइए कौन-कौन इस वीडियो को देख रहा है। अब जो जो बच्चा इस वीडियो को देख रहा है, जल्दी से वो बच्चा कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखेगा, क्योंकि पाठ का, कविता का नाम ही कौन है, तो मुझे पता तो चलना चाहिए ना कौन इस कविता को पढ़ रहा है। अब आप बच्चे हैं और बच्चे तो बहुत सवाल पूछते हैं, आपको भी सवाल पूछना पसंद होंगे, तरह तरह के सवाल, ये कौन, वो कौन, क्या कौन, इस तरह के बहुत से सवाल। तो ये जो कविता है ये आपको इसलिए भी पसंद आने वाली है क्योंकि इस कविता में भी जो बच्चा है वो बहुत सारे सवाल करता है, इतने सारे सवाल कि आपको भी वो सवाल हैरत में डाल देंगे। तो आइए शुरू करते हैं और समझते हैं, पढ़ते हैं कि कौन-कौन से सवाल कविता में बच्चे ने पूछे हैं। तो कविता का जो सबसे पहला हिस्सा है, पहला छंद है, उसी में दो सवाल हैं। आइए कविता को पढ़ते हैं और फिर समझते हैं। अगर न होता चांद रात में हमको दिशा दिखाता कौन, अगर न होता चांद रात में हमको दिशा दिखाता कौन, अगर न होता सूरज दिन को सोने सा चमकाता कौन। तो बड़े शानदार प्रश्न पूछे गए हैं कि अगर रात में चांद नहीं होता तो हमें रात को पता कैसे चलता कि हमने कौन सी दिशा में जाना है, किस तरफ जाना है। अपने घर की तरफ जाना होता तो पहुंच जाते विद्यालय, विद्यालय की तरफ जाना होता तो पहुंच जाते बाजार। लेकिन चांद है ना, वो हमें रात को अपनी रोशनी से दिशा दिखा देता है। और अगर सूरज ही ना होता दिन को तो फिर तो बड़ी मुसीबत होती, क्योंकि रात को तो ज़्यादातर लोग सोए भी होते हैं, लेकिन दिन में तो सबको जगना होता है। और दिन में यदि सूरज ही ना होता तो सोने की तरह आसमान में चमकता कौन, चारों तरफ अंधेरा छा जाता है ना बच्चों। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर न होती निर्मल नदियां जग की प्यास बुझाता कौन, अगर न होती निर्मल नदियां जग की प्यास बुझाता कौन, अगर न होते पर्वत मीठे झरने भला बहाता कौन। बड़ी ही सुंदर बात इसमें पूछी गई है और बताई भी गई है कि अगर निर्मल नदियां ना होती तो हमारी प्यास, पूरी दुनिया की प्यास कौन बुझाता। पानी हमें नदियों से ही तो मिलता है। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि मुझे तो पानी जो है वो घर के नलके से मिलता है, लेकिन बच्चों नलके में भी पानी पाइपों के माध्यम से नदियों से ही ला करके पहुंचाया जाता है। तो नदियां हैं तभी पानी है, और पानी है तभी ये जिंदगानी है। आगे है कि अगर ना होते पर्वत मीठे, मतलब झरने कहाँ से बहते हैं? यदि जहाँ कहीं नदी नहीं होती वहाँ झरनों से पानी आता है, और यदि झरने की बात की जाए तो वो पहाड़ों से निकलते हैं, और झरनों का पानी भी मीठा यानी पीने लायक होता है। तो वो इसीलिए होता होगा ना, क्योंकि पर्वत मीठे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, और ये देखिए पर्वतों से निकलता झरना, आप अपनी पुस्तक में भी देख सकते हैं। अगर ना होते पेड़ भला फिर हरियाली फैलाता कौन, अगर न होते फूल बताओ खिल खिल कर मुस्काता कौन। कि अगर पेड़ ना होते तो हरियाली कहाँ से होती? पेड़ों से ही तो हरियाली है, पेड़ों से ही तो चारों ओर खुशहाली है। और फूल, फूल ना होते तो खिल खिल कर मुस्काता कौन। फूलों को देखकर उदास मन में भी खुशी आ जाती है। जब कभी आप भी उदास होते हैं और सुंदर सा फूल यदि आपके सामने आ जाए तो कितना मज़ा आता है। उस फूल को देखकर मन करता है हम भी मुस्कुराने लग पड़े। आखिरी छंद में बाल स्वरूप राही जी क्या लिखते हैं कि अगर न होते बादल नभ में इंद्रधनुष रच पाता कौन, अगर न होते हम तो बोलो यह सब प्रश्न उठाता कौन। मतलब अगर बादल में नभ यानी आसमान में बादल ना होते तो इंद्रधनुष कैसे बनता। आपने कभी इंद्रधनुष बनते देखा है? आप प्रयास करना, जब बारिश होती है तो उसके बाद इंद्रधनुष दिखाई देता है। जब बारिश रुक जाती है ना कुछ समय के लिए, उस समय इंद्रधनुष बनता हुआ दिखता है। उसको देखने की कोशिश करना, आपके फ़ोन की स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा ये रंगीन सात रंगों का इंद्रधनुष। और हाँ, एक बात और, आप प्रयास करेंगे तो आपको ज़रूर दिखेगा। अगर ना होते हम तो बोलो यह सब प्रश्न उठाता कौन। ये तो मैंने पहले ही बोल दिया था कि प्यारे बच्चों, आप सबसे ज़्यादा प्रश्न करते हैं और आपके प्रश्न हमें अच्छे भी लगते हैं। और आपके मन में कोई भी प्रश्न हो आप ज़रूर पूछें, अपना कमेंट बॉक्स के माध्यम से, आप किसी के भी माध्यम से मुझसे प्रश्न पूछ सकते हैं, अपने माता पिता से भी और अध्यापकों से भी। तो आप ना होते तो ये प्रश्न कौन पूछता है ना। तो आप तो बहुत ज़रूरी हैं भाई, बहुत शानदार। अब कुछ बात कर लेते हैं। पहला प्रश्न है कि अगर चांद और सूरज ना होते तो क्या होता? भाई चांद ना होता तो रात को दिशा कौन दिखाता, और सूरज ना होता तो दिन में चमकता कौन। इंद्रधनुष आपने देखा है या नहीं, मैंने पहले ही आपसे पूछा, वही प्रश्न पाठ में भी आ गया। तो बताइए, आपने इंद्रधनुष देखा है क्या?
बहुत बढ़िया, कुछ बच्चों ने देखा है और कुछ ने नहीं। तो जिसने नहीं देखा है वो देखने का प्रयास करेगा। मैंने बता दिया है कब दिखता है इंद्रधनुष। अब अगला प्रश्न वही है, इंद्रधनुष कब बनता है? मैंने आपको फिर बता देता हूँ एक बार, जब बारिश होती है, बारिश के बाद बारिश की कुछ बूंदें जो है वो हमारे चारों ओर के इस वातावरण में ना, हवा में जब होती हैं तो उन बूंदों से जब प्रकाश निकल के गुजरता है तो चारों ओर सात रंगों का एक सुंदर सा रंग इंद्रधनुष बनता हुआ दिखाई देता है। और पहाड़ों में तो इंद्रधनुष आमतौर पर दिख ही जाता है। अब आपने इंद्रधनुष में रंग कौन कौन से देखे हैं? तो ये आपके लिए काम है। देखिए मैं स्क्रीन को बड़ा करके यहाँ दिखा रहा हूँ। आपने बताना है कि कौन कौन से रंग आपको इस इंद्रधनुष में दिख रहे हैं। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं सात रंग हैं। साथ में लाल है, केसरिया है, पीला है, हरा है, नीला है, उसके बाद बैंगनी है, उसके बाद गुलाबी है। तो ये सारे रंग आपने कॉपी पर नोट भी करने हैं। अब इन शब्दों से प्रश्न बनाइए, जैसे क से, क से ही सारे प्रश्न है भैया, जैसे कौन, कहाँ, कैसे, किसने, किसके, क्यों, कब। यानी कि आप कोई भी प्रश्न किसी से पूछ सकते हैं। आप कहाँ जा रहे हैं, आप पढ़ते कैसे हैं, आपको ये पेन किसने दिया, आप किसके घर जा रहे हैं, आप वहाँ क्यों जा रहे हैं, आप कब वापस आएंगे, वहाँ पर आपको कौन मिलेगा। बन गए ना प्रश्न। तो ये क बड़ा मज़ेदार, क की कहानी बड़ी मज़ेदार है क्योंकि इसमें सारे प्रश्न छिपे पड़े हैं। अब कविता के आधार पर ये जो वाक्य अधूरे हैं इनको आपको पूरा करना है। आइए शुरू करते हैं। अगर पेड़ ना होते तो क्या होता? क्या होता? मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर कोई प्रश्न आपको फंस जाए तो आप पापी पाठ में पीछे जा करके ढूंढ लीजिए, लिया कीजिए। ठीक है, तो अगर पेड़ में प्रश्न ना होते तो क्या होता? हरियाली कैसे होती चारों ओर, है ना? अगर नदियां ना होती तो प्यास कौन बुझाता? पर्वत ना होते तो झरने मीठे कैसे होते? और अगर फूल ना होते तो मुस्काता कौन? अब इसी तरह के कुछ वाक्य आप और बनाइए और अपनी कॉपी में उनको लिखिए। हाँ, साथ ही मैंने आपको पहले भी कहा इंद्रधनुष को बनाना है और उसमें रंग आपने भरना है और हर रंग के सामने आपके बारे में आपने कुछ लिखना है। जैसे लाल के सामने आपने लिखना है आपकी उम्र कितने साल है, नारंगी के सामने आपके घर में कितने लोग रहते हैं, ठीक है। उसके बाद पीले के सामने आप कहाँ पर रहती हैं, हरे के सामने मुझे आपको क्या खाना पसंद है, आपका मनपसंद रंग कौन सा है, आपको आ, कौन सा जानवर बहुत पसंद है, आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं। तो आप अपना परिचय जो है वो यहाँ पर एक तरह से लिखेंगे। इसके साथ ही आपने अपने परिवार के दो सदस्यों को चुनना है और उनसे पूछना है, प्रश्न पूछना है, जो प्रश्न आप हमेशा पूछना चाहते हैं, जैसा कि मैंने पहले आपसे कहा। और आप प्रश्नों को पहले ही लिख के रख लीजिए। जैसे आपने कुछ भी प्रश्न पूछना है तो वो आप पहले लिख के रख लीजिए और वो आप फिर उनसे पूछिए। उनका पसंद का खेल, ठीक है, माता जी से पूछ सकते हैं कि वो बचपन में क्या शरारत करती थी, क्या नटखटपन करती थी। पिताजी से पूछ सकते हैं कि उन्हें छुट्टी में जाना कहाँ पसंद है। और फिर वापस कक्षा में आकर अपनी जो बात आपकी हुई है अपने घर में उन दो सदस्यों के साथ जिनको आपने चुना है, वो आपने कक्षा में अपने सहपाठियों के साथ साझा करनी है। तो ये था हमारा पाठ। उम्मीद करते हैं कि आपको ये पाठ अच्छा लगा होगा। इस पाठ में हमने आ, कुछ प्रश्न किए, रंगों के बारे में जाना, कुछ वाक्य अधूरे थे उनको पूरा किया, और प्रश्न कैसे बनते हैं क से वो जाना, इंद्रधनुष के बारे में जाना, और ये बड़ी सुंदर सी कविता पढ़ी बाल स्वरूप राही जी द्वारा लिखी गई। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये पाठ अच्छा लगा होगा। अगले पाठ में फिर मिलेंगे आपके साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।